आज के लेक्चर में हम एक्सरसाइज नंबर 6.1 के क्वेश्चन 4 का पार्ट सी सॉल्व करेंगे। हम मालूम करेंगे एक ऐसे सर्कल की इक्वेशन जिसके बारे में बताया गया हो कि वो पास कर रहा है एक पॉइंट में से, और ये बताया गया हो कि वो एक लाइन के ऊपर एक पॉइंट पर टेंजेंट है। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। एक्सरसाइज है हमारे पास 6.1 और क्वेश्चन नंबर 4 में हमने करना क्या है कि नीचे दिए गए हर क्वेश्चन के अंदर, हर पार्ट के अंदर मालूम करनी है एक सर्कल की इक्वेशन, ऐसे सर्कल की इक्वेशन जो पास कर रहा हो एक पॉइंट ए में से और वो सर्कल टेंजेंट हो इस लाइन पर, या कह लें ये लाइन उस सर्कल पर टेंजेंट हो, और ये लाइन जिस पॉइंट पर सर्कल पे टेंजेंट है वो पॉइंट बी है। सिचुएशन कुछ इस तरह की है कि हमें मालूम करना है एक सर्कल जो पॉइंट फाइव और वन में से पास कर रहा हो और जिसके लिए ये वाली line two x minus five minus ten is equal to zero tangent हो और ये इस सर्कल के ऊपर टेंजेंट हो एट द पॉइंट थ्री और माइनस फोर पे, और हमने मालूम करनी है इस सर्कल की इक्वेशन। याद है सर्कल की इक्वेशन कैसे मालूम किया करते हैं? सर्कल की इक्वेशन मालूम करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। एक ये है कि सर्कल की स्टैंडर्ड इक्वेशन इस्तेमाल करें जिसमें हमें सेंटर एच और के मालूम हो और रेडियस आर मालूम हो, तो इक्वेशन हुआ करती है एक्स माइनस एच का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का square is equal to R square. और ये भी आपको याद होगा कि ये इक्वेशन उस वक्त इस्तेमाल किया करते हैं जब हमें सेंटर और रेडियस में से कम अज़ कम एक चीज़ मालूम हो या हम गिवन इंफॉर्मेशन से आसानी से मालूम कर सकते हों। इस वक्त जो हमें इंफॉर्मेशन गिवन है कि सर्कल पॉइंट फाइव और वन में से पास कर रहा है और ये वाली जो लाइन है ये सर्कल की टेंजेंट लाइन है और ये लाइन सर्कल के ऊपर टेंजेंट है पॉइंट थ्री और माइनस फोर पे। इस इंफॉर्मेशन से ना तो मैं सर्कल का सेंटर मालूम कर सकता हूँ और ना ही मैं सर्कल का रेडियस मालूम कर सकता हूँ। तो इसलिए मैंने फैसला किया है कि मैं स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ सर्कल का इस्तेमाल नहीं करूँगा, बल्कि मैं इस्तेमाल करूँगा जनरल इक्वेशन ऑफ सर्कल का, जो हुआ करती है x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero, जिसमें सेंटर हुआ करता है माइनस जी और माइनस एफ और रेडियस हुआ करता है square root of g square plus f square minus c. इसका इस्तेमाल करके अगर हमें सर्कल की इक्वेशन निकालना हो तो हमें तीन अननोन्स मालूम करने होते हैं, जी, एफ और सी, और उसके लिए हमें तीन इक्वेशंस की ज़रूरत होती है। हम इस्तेमाल करते हैं जनरल इक्वेशन ऑफ सर्कल का, लेट कर लेते हैं कि सर्कल की इक्वेशन जो है वो x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero है। और अब ये जो तीन अननोन्स हमने जी, एफ और सी मालूम करने हैं उसके लिए हमें तीन इक्वेशंस की ज़रूरत है। एक इक्वेशन बन जाएगी इस तरह से कि पॉइंट फाइव और वन जो है वो इस सर्कल पर है तो वो इस सर्कल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। दूसरी इक्वेशन बन जाएगी कि ये जो पॉइंट थ्री और माइनस फोर है ये भी सर्कल पर है, जो लाइन सर्कल पे टेंजेंट है वो सर्कल के इस पॉइंट पर है, तो ये पॉइंट थ्री और माइनस फोर भी सर्कल पर है, ये भी सर्कल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। अब तीसरी इक्वेशन कैसे मालूम करेंगे? तीसरी इक्वेशन मालूम करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे इस बात का कि अगर मैं सर्कल के सेंटर माइनस जी और माइनस एफ को इस पॉइंट बी से मिलाकर रेडियस लाइन बनाऊं तो ये वाली रेडियस लाइन और ये वाली टेंजेंट लाइन, इनके दरमियान एंगल कितना बन रहा है। याद करें पुरानी क्लासेस में आप पढ़ चुके हैं कि रेडियस लाइन और टेंजेंट लाइन के दरमियान जो एंगल होता है वो 90 डिग्री का होता है। और याद करें चैप्टर नंबर 4 सेकंड ईयर का कि अगर दो लाइंस के दरमियान एंगल 90 डिग्री का हो तो क्या ख़ास बात होती है। तो हम पढ़ चुके हैं कि अगर उनमें से एक लाइन की स्लोप एम वन हो और दूसरी लाइन की स्लोप एम टू हो और उन दोनों में से कोई भी लाइन वर्टिकल लाइन ना हो तो फिर उन दोनों की स्लोप्स का प्रोडक्ट माइनस वन हुआ करता है। तो तीसरी इक्वेशन मालूम करने के लिए हम ये तरीका अख्तियार करेंगे कि हम रेडियस लाइन सी बी की स्लोप मालूम करेंगे, जो गिवन लाइन है two x minus y minus ten is equal to zero, इसकी स्लोप मालूम करेंगे और दोनों की स्लोप्स के प्रोडक्ट को माइनस वन के इक्वल लेंगे। जब हमारे पास तीन इक्वेशंस आ जाएंगी जी, एफ और सी की, उन तीनों इक्वेशंस को सॉल्व करके जी, एफ और सी मालूम करने के बाद उन्हें इक्वेशन नंबर 1 में सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो हमारे पास सर्कल की इक्वेशन आ जाएगी। ये जो रेडियस सी बी है इसकी स्लोप कैसे मालूम करेंगे और गिवन लाइन की स्लोप कैसे मालूम करेंगे, आप थोड़ी देर तक याद करते रहें। मैं पहले पॉइंट्स पुट करता हूँ, उनसे दो इक्वेशंस बनाता हूँ और फिर आपसे पूछता हूँ कि सी बी की स्लोप कैसे मालूम की जाए और इस लाइन की स्लोप कैसे मालूम की जाए। पुट कर रहे हैं पॉइंट फाइव और वन इन इक्वेशन 1 में। जब हम x की जगह 5 पुट करेंगे तो 5 का स्क्वायर 25 हो जाएगा और y की जगह जब यहाँ 1 पुट करेंगे तो 1 का स्क्वायर हमारे पास 1 आ जाएगा। और उसके बाद जो टू जी एक्स वाली टर्म है इसमें x की जगह 5 पुट करेंगे तो टू जी इंटू फाइव यानी टेन जी बन जाएगा हमारे पास। और जब हम टू एफ वाई में y की जगह 1 पुट करेंगे तो टू एफ इंटू वन यानी हमारे पास टू एफ बन जाएगा और plus c is equal to zero हमारे पास ऐसे ही आ गया। इस इक्वेशन को थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, पहले ten g plus two f plus c लिख लेते हैं और 25 और 1 को ऐड कर लें तो 26 हो गया, इक्वल्स टू 0 आ गया।
एक इक्वेशन बना ली है, पॉइंट फाइव और वन इस सर्कल पर था, इसने सर्कल की इक्वेशन को सेटिस्फाई किया है। दूसरा कौन सा पॉइंट है सर्कल पर? दूसरा पॉइंट जो हमारे पास सर्कल पर है वो थ्री और माइनस फोर है, तो ये भी इस सर्कल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। थ्री और माइनस फोर जो है इसको सर्कल की इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करते हैं। एक्स की जगह थ्री लिखेंगे, वाई की जगह माइनस फोर लिखेंगे। जब फर्स्ट टर्म एक्स स्क्वायर में एक्स की जगह थ्री लिखेंगे तो थ्री का स्क्वायर हमारे पास नाइन हो जाएगा। जब सेकंड टर्म वाई स्क्वायर में y की जगह माइनस फोर लिखेंगे तो माइनस फोर का स्क्वायर प्लस सिक्सटीन हो जाएगा। जब टू जी एक्स में x की जगह थ्री लिखेंगे तो टू जी इंटू थ्री जो है वो हमारे पास मल्टीप्लाई होकर सिक्स जी बन जाएगा। जब टू एफ वाई में y की जगह माइनस फोर लिखेंगे तो two f into minus four multiply होकर माइनस एट एफ बन जाएगा और प्लस का c is equal to zero. इसको भी अरेंज कर लेते हैं। Six g minus eight f plus c as it is लिख लेते हैं और नाइन और सिक्सटीन को ऐड कर लेते हैं। क्या बन जाएगा नाइन और सिक्सटीन का सम? नाइन और सिक्सटीन का सम ट्वेंटी फाइव बन जाएगा। ये जो दो पॉइंट सर्कल पर थे इनको हमने सर्कल की इक्वेशन में पुट करके दो इक्वेशंस बना ली हैं। अब तीसरी इक्वेशन बनाने के लिए मैं पहले ही तरीका आपको बता चुका, हमें मालूम करना होगी स्लोप रेडियस सी बी की और slope line two x minus y minus ten is equal to zero की। अब सी बी की स्लोप कैसे मालूम की जाए? जी, कोई तरीका आपको आता हो जिसकी मदद से हम सी बी की स्लोप मालूम कर सकें। आपने सीखा हुआ है कि अगर लाइन के ऊपर दो पॉइंट्स हों, एक एक्स वन वाई वन और दूसरा पॉइंट एक्स टू वाई टू, तो फिर उसकी स्लोप कैसे मालूम किया करते हैं। उसकी स्लोप मालूम करने का तरीका होता है y two minus y one over x two minus x one. तो इस फार्मूले का इस्तेमाल करके हम सी बी की स्लोप मालूम करने लगे हैं। सी सर्कल का सेंटर है और सर्कल का सेंटर जो है जनरल फॉर्म ऑफ इक्वेशन में वो माइनस जी और माइनस एफ हुआ करता है और ये दूसरा पॉइंट थ्री और माइनस फोर है। इसकी मदद से हम स्लोप मालूम करने लगे हैं। ऊपर वाई कोऑर्डिनेट में से वाई कोऑर्डिनेट को माइनस करेंगे। जब हम माइनस फोर में से माइनस एफ को माइनस करेंगे तो माइनस फोर प्लस एफ हो जाएगा और डिनोमिनेटर में एक्स कोऑर्डिनेट में से एक्स को माइनस करेंगे, थ्री में से माइनस जी को माइनस करेंगे तो थ्री प्लस जी हो जाएगा। ये रेडियस सेगमेंट सी बी की स्लोप हमने मालूम कर ली है और हमें मालूम करना है slope two x minus y minus ten is equal to zero वाली लाइन की। कैसे मालूम करें इसकी स्लोप? एक तो तरीका ये हो सकता है कि हमने इस तरह की लाइन की इक्वेशन की स्लोप का फार्मूला याद किया हुआ हो डायरेक्ट, और दूसरा तरीका ये हो सकता है कि हम लाइन की इस इक्वेशन को अरेंज कर लें y is equal to m x plus c की फॉर्म में। अगर हम y एक तरफ रखें और बाकी सारा कुछ राइट साइड पर ले जाएं तो x के साथ जो नंबर m आएगा वो उस लाइन की स्लोप होगी। मैं यहाँ पे ये तरीका अडॉप्ट कर रहा हूँ। उसके लिए ऐसा करते हैं कि ये जो लाइन की इक्वेशन हमें दी हुई है two x minus y minus ten is equal to zero, इसमें से y को राइट साइड पर ले जाते हैं तो y is equal to two x minus ten आ गया।
X के साथ नंबर इस वक्त टू आ रहा है, ये इस लाइन की स्लोप है। इस स्लोप का नाम मैंने m2 रख लिया। मुझे रेडियस सी बी की स्लोप m1 मालूम हो गई है, टेंजेंट लाइन जो है सर्कल के ऊपर उसकी स्लोप m2 मालूम हो गई है। दोनों आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, ये मुझे बचपन से याद है। ये हमने नाइन्थ और टेंथ क्लास में सर्कल्स की प्रॉपर्टीज प्रूफ की थी थ्योरम्स के अंदर, वहाँ से याद है। तो यहाँ पे इन दोनों की स्लोप्स का प्रोडक्ट माइनस वन हो गया। इसमें m1 और m2 की वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं और सिंप्लीफाई करते हैं। M1 one into M two is equal to minus one है, m1 हमारे पास minus four plus F over three plus G है और m2 हमारे पास टू है। इन दोनों के प्रोडक्ट को हम इक्वल टू माइनस वन लिख लेते हैं। इस इक्वेशन को थोड़ा सा अरेंज करते हैं, उसके लिए टू से न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर लें तो minus eight plus two F हो जाएगा। थ्री प्लस जी को राइट पर लाकर माइनस वन से मल्टीप्लाई कर लें तो माइनस थ्री और माइनस जी हो जाएगा। और अरेंज करके मैं लिखना चाहता हूँ जी एफ और कांस्टेंट की फॉर्म में। उसके लिए जी को लेफ्ट पर ले आए, प्लस का हो जाएगा और टू एफ पहले से मौजूद है, टू एफ प्लस जी हो गया और माइनस थ्री को लेफ्ट पर ले आए तो प्लस का थ्री हो जाएगा और माइनस एट प्लस थ्री जो है वो माइनस का फाइव इक्वल्स टू ज़ीरो आ गया। मेरे पास एफ और जी की एक और इक्वेशन बन गई है। इससे पहले एफ, जी और सी की मैं दो इक्वेशंस और भी बना चुका हूँ। अब मेरे पास इक्वेशन नंबर टू, थ्री और सिक्स हैं। इन तीनों इक्वेशंस को सॉल्व करके मैंने जी, एफ और सी मालूम करने हैं। क्या तरीका हो सकता है? पहले भी प्रीवियस लेक्चर्स में भी मैं बता चुका ये लीनियर इक्वेशंस हैं। इनको सॉल्व करने के लिए आप डिफरेंट मेथड्स इस्तेमाल कर सकते हैं और मैं यहाँ पर इनको साइमल्टेनियसली सॉल्व करने लगा हूँ। क्या किया जाए? इस इक्वेशन में सिर्फ एफ और जी मौजूद हैं, जबकि इन दोनों इक्वेशंस में एफ, जी और सी तीनों मौजूद हैं। ऐसा करते हैं, इक्वेशन टू और थ्री को आपस में सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। इक्वेशन थ्री को टू में से माइनस कर लेते हैं, ऊपर लिखते हैं टू, नीचे लिखते हैं थ्री और इनको माइनस करते हैं। टू में से थ्री को माइनस कर लिया, थ्री को सब्ट्रैक्ट कर लिया टू में से। क्या किया जाए? माइनस कर रहे हैं तो नीचे वाली इक्वेशन के साइंस चेंज हो जाएंगे। टेन जी और माइनस का सिक्स जी, ये हमारे पास प्लस का फोर जी बन जाएगा। ये प्लस का एट एफ और प्लस का टू एफ, ये हमारे पास प्लस का टेन एफ बन जाएगा। ये प्लस का सी और माइनस का सी कैंसिल हो जाएंगे। प्लस का ट्वेंटी सिक्स और माइनस का ट्वेंटी फाइव, ये मेरे पास प्लस का वन बन जाएगा। अब मेरे पास दो इक्वेशंस हैं जिनमें एफ और जी मौजूद है, एक इक्वेशन नंबर सिक्स और एक इक्वेशन नंबर सेवन।
इन दोनों में या तो मैं g का कोएफिशिएंट सेम बनाता हूँ या मैं f का कोएफिशिएंट सेम बनाता हूँ। मैं ऐसे कर रहा हूँ कि इक्वेशन नंबर सिक्स में फोर से मल्टीप्लाई करके g का कोएफिशिएंट सेम बना रहा हूँ। यहाँ पे फोर जी है, इक्वेशन सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो इसमें भी फोर जी हो जाएगा। जब इक्वेशन सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास सबसे पहले फोर जी आ जाएगा। जब इसको फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास फोर टू ज़ा एट एफ बन जाएगा। और जब मैं माइनस के फाइव को फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो minus four into five minus का ट्वेंटी इक्वल्स टू ज़ीरो आ गया। इन दोनों में मैंने जी का कोएफिशिएंट सेम बना लिया है। अब मैं इनको सॉल्व करके एफ मालूम कर सकता हूँ। कैसे? अगर मैं इन दोनों को माइनस कर लूँ, माइनस करने पे निचली वाली इक्वेशन के साइन चेंज हो गए, फोर जी प्लस का फोर जी माइनस का कैंसिल हो गए, टेन एफ में से एट एफ को माइनस किया तो प्लस का टू एफ आ गया और प्लस का ट्वेंटी और प्लस का वन प्लस का twenty one equals to zero आ गया। एफ मालूम करना है, हो सकता है जी बिल्कुल हो सकता है। ट्वेंटी वन को राइट साइड पर लेकर जाएं तो मेरे पास two F is equal to minus twenty one बन जाएगा और टू से डिवाइड कर दें, टू से डिवाइड करने पर एफ की value minus twenty one over two आ गई। मैंने मालूम करनी थी तीन चीज़ें, जी, एफ और सी, और उनको इक्वेशन वन में सब्सटीट्यूट करना था। उनमें से एक अननोन एफ मैंने मालूम कर लिया है, माइनस ट्वेंटी वन ओवर टू आ गया है। अब मुझे मालूम करना है बाकी दो अननोन्स को, जी और सी को। ऐसा करते हैं, ये जो मेरे पास f minus twenty one by two आया है या कह लें two F minus twenty one आया है, ये टू एफ की वैल्यू माइनस ट्वेंटी वन मैं सिक्स में सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ। जब इक्वेशन सिक्स में टू एफ की जगह माइनस ट्वेंटी वन लिखेंगे तो ये माइनस का ट्वेंटी वन प्लस जी माइनस का फाइव इक्वल्स टू ज़ीरो बन जाएगा और माइनस ट्वेंटी वन और माइनस फाइव ऐड होकर माइनस ट्वेंटी सिक्स हो जाएंगे। राइट साइड पर लेकर जाएंगे तो जी की वैल्यू प्लस ट्वेंटी सिक्स आ गई। जी मालूम कर लिया मैंने, क्या रह गया भला मालूम करने के लिए? बिल्कुल सही कह रहे हैं, सी रह गया। अब ये जो मेरे पास जी और एफ मालूम हो गए हैं, इनको या तो इक्वेशन टू में सब्सटीट्यूट कर लेता हूँ या इक्वेशन थ्री में सब्सटीट्यूट कर लेता हूँ और सी मालूम कर लेता हूँ। ऐसा करता हूँ, इक्वेशन टू में टू एफ की जगह माइनस ट्वेंटी वन लिख लेता हूँ और जी की जगह ट्वेंटी सिक्स लिख लेता हूँ और सी मालूम कर लेता हूँ। तो सब्सटीट्यूट करने लगा हूँ टू एफ की जगह माइनस ट्वेंटी वन और जी की जगह ट्वेंटी सिक्स। इक्वेशन टू में जब हम जी की जगह यहाँ ट्वेंटी सिक्स लिखेंगे तो टेन इंटू ट्वेंटी सिक्स जो है वो मेरे पास टू सिक्सटी बन जाएगा और इक्वेशन टू में जब हम टू एफ की जगह माइनस का ट्वेंटी वन लिखेंगे तो माइनस का ट्वेंटी वन आ जाएगा और प्लस का सी और प्लस का twenty six is equal to zero as it is. इसमें से हमने मालूम करनी है सी की वैल्यू, ट्वेंटी सिक्स प्लस का और माइनस का ट्वेंटी वन, ये प्लस का फाइव बन जाएगा। टू सिक्सटी में फाइव ऐड करेंगे तो टू सिक्सटी फाइव हो जाएगा और टू सिक्सटी फाइव को राइट साइड पर ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा। सी की वैल्यू माइनस टू सिक्सटी फाइव आ गई।
सी की वैल्यू माइनस टू सिक्सटी फाइव आ गई, जी की वैल्यू ट्वेंटी सिक्स आ गई, एफ की value minus twenty one by two या कह लें टू एफ की वैल्यू माइनस ट्वेंटी वन आ गई। इन वैल्यूज़ को इस इक्वेशन वन में सब्सटीट्यूट कर लेते हैं तो हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा x square plus y square plus two g x में जब जी की जगह ट्वेंटी सिक्स लिखेंगे तो टू इंटू ट्वेंटी सिक्स जो है ये फिफ्टी टू एक्स बन जाएगा। टू एफ की जगह यहाँ पे माइनस का ट्वेंटी वन लिख लेंगे तो माइनस का ट्वेंटी वन वाई हो जाएगा और प्लस सी में सी की जगह माइनस टू सिक्सटी फाइव लिखेंगे तो माइनस का two sixty five equals to zero. ये हमने उस सर्कल की इक्वेशन मालूम कर ली है जो एक गिवन पॉइंट में से पास कर रहा है और जिसके लिए एक गिवन लाइन टेंजेंट है एक पॉइंट गिवन के ऊपर। तो ये तरीका था सर्कल की इक्वेशन मालूम करने का, जब सर्कल एक पॉइंट में से पास कर रहा हो, एक लाइन सर्कल पे टेंजेंट लाइन हो और वो लाइन सर्कल पे जिस पॉइंट पर टेंजेंट हो वो पॉइंट भी हमें मालूम हो। प्रीवियस टू लेक्चर्स में आपको बिल्कुल कोई होमवर्क नहीं मिला था, मैंने आपको कुछ भी नहीं दिया था। आज के लेक्चर में ऐसा नहीं है। आज के लेक्चर में आपको एग्जाम्पल नंबर फाइव पेज 253 के ऊपर मिल रही है, जिसमें हमने यही सब कुछ करना है जो हमने इस क्वेश्चन के अंदर सॉल्व किया है। हमें दिया ये गया है कि सर्कल इस पॉइंट माइनस टू और माइनस फाइव में से पास कर रहा है और ये बताया गया है कि ये लाइन सर्कल पर टेंजेंट लाइन है, ये लाइन सर्कल को टच कर रही है और ये लाइन पॉइंट फोर और थ्री पर सर्कल को टच कर रही है। तो बिल्कुल सेम लाइंस पर ये एग्जांपल आपकी हुई, आप इसे खुद सॉल्व करेंगे। अगर सॉल्व करते हुए कोई मसला पेश आए तो हमारे चैनल का whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मज़ीद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 6.1 में से आने वाले दिनों में।